नमस्कार, जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। इलेक्शन में ड्यूटीज लगाई जाती हैं प्राइमरी टीचर्स की या कोई भी गवर्नमेंट टीचर की ड्यूटी लगाई जा सकती है। तो कर्मचारी किसी भी श्रेणी के हो, election duty में एनरोल किए जा सकते हैं। उनको कई बार बूथ लेवल का ऑफिसर बना दिया जाता है, कई बार ए आर ओ बना दिया जाता है या रिटर्निंग ऑफिसर बनाया जा सकता है। पर कई बार ये देखने को मिलता है कि कुछ लोगों के कथन आते हैं। दो हज़ार बाईस की घटना है जहां पे एक भाई साहब कह रहे थे कि उनके चाचा विधायक हैं, इसीलिए वो ड्यूटी करने में इंटरेस्टेड नहीं है। वो दौर रहा होगा, पर इस दौर में ऐसे बोलने वाले के खिलाफ वारंट ही जारी किया जाता है। पुलिस तुरंत वारंट जारी कर कर अगर election duty में कोई भी कमी पाई जा रही है तो पुलिस के पास पावर है कि वो वारंट जारी कर कर असिस्टेंट कलेक्टर या जो भी उस समय का वहां रिटर्निंग ऑफिसर है उसके सामने पेश किया जा सकता है। ये बात इस साल फिर से देखी गई। फरवरी मार्च के महीने में एक महिला टीचर है जिसके बारे में आज हम चर्चा करेंगे और आप बताइएगा कितना सही है कितना गलत है। तो दो मिनट अपना और दीजिएगा। आपको बता दें कि चाचा विधायक भले ही हो पर फिर भी आपको election duty में अगर एनरोल किया गया है तो आपको करना पड़ेगा। दूसरी बात, election duty करने के लिए अलग से भत्ता दिया जाता है, अलग से पैसा दिया जाता है। तो इसका ये मतलब नहीं कि कहीं से भी इसके ऊपर फोर्स हो रहा है और आपको अलग से कराया जा रहा है तो पैसा नहीं दिया जाएगा। भाई छुट्टी के दिन भी अगर आप जा रहे हैं तो पैसा मिलता है। जैसे कि कहा जाता है जो चुनावी ड्यूटी कराने वाले पीठासीन अधिकारी हैं उनको पंद्रह सौ पचास रुपए तक मिलता है। मतदान पे जो केंद्र पे कर्मचारी रहेंगे उनको ग्यारह सौ पचास रहेगा और इनकी श्रेणियों में प्रथम, द्वितीय, तृतीय के हिसाब से ग्यारह सौ पचास, नौ सौ, साढ़े आठ सौ रुपए। मतलब पैसा दिया जा रहा है अगर आपसे काम लिया जा रहा है तो। यहां तक कि रिजर्व में भी अगर किसी को रखा गया है, मान लीजिए इनमें से कोई गायब हो जाए तो उस रिजर्व के लिए भी पैसा रखा गया, साढ़े आठ सौ, साढ़े छह सौ और साढ़े चार सौ रुपए रखे गए हैं। पैसा इतना बड़ा तो नहीं है पर फिर भी आप गवर्नमेंट अधिकारी हैं तो आपको कहीं ना कहीं तो पहुंचना ही होगा ड्यूटी देने के लिए। अब अगर आप नहीं पहुंचते हैं, मान लीजिए आपने नहीं पहुंचा, आपका मन नहीं करने का, आप बोलते हैं कि मेरे चाचा विधायक हैं, तो अब देखिए क्या आपके पास ऑप्शन बचते हैं या सरकार आपके खिलाफ क्या कर सकती है। सबसे पहली बात, ये एक ऑफेंस है, असंज्ञेय अपराध है। मतलब दो तरह के होते हैं, कंपाउंडेबल या सॉरी कॉग्निजेबल और नॉन कॉग्निजेबल। अब यहां वारंट की दरकार पड़ती है और वारंट लेकर छानबीन की जाती है, आपको पकड़ा जा सकता है, आपसे पूछताछ की जा सकती है और आपको लेकर जाया जा सकता है जहां भी आपको बुलाया जाएगा। तो वारंट लेना जरूरी है। कुछ ऐसे भी संगीन अपराध होते हैं जहां वारंट की भी जरूरत नहीं होती, कॉग्निजेबल है, घुस जाएंगे बिना वारंट के, पर यहां पे वारंट लेना जरूरी है। इसीलिए वारंट दिया जाता है उनके खिलाफ जो ऐसे election duty से अपने आप को बचाने में लगे हैं। दूसरा, आपके ऊपर विभागीय कार्यवाही की जा सकती है, मतलब डिपार्टमेंटल इंक्वायरी की जा सकती है, और अगर पाया गया कि आप दोषी हैं तो विभाग आपका वेतन काटेगा ही काटेगा। पर मजेदार बात है, representation of people act nineteen fifty one, representation of people act nineteen fifty one ढांचा तैयार करके देता है कि इलेक्शन कैसे होगा।
कौन क्या जिम्मेदारी निभाएगा, और उसके तहत एक धारा है, सेक्शन है एक सौ चौंतीस। हमने पूरा इसको पढ़ा, एक सौ अट्ठाईस से लेकर एक सौ चौंतीस हमने पढ़ने की पूरी कोशिश की और हमें एक सौ चौंतीस में मिला कि अगर आप अपने election duty से भागते हैं, याद रखिएगा representation of people act nineteen fifty one है। आप पहले तो नीचे कमेंट करके यह बताइए कि representation of people act nineteen fifty और नाइनटीन फिफ्टी वन अलग कैसे है। आपसे हम पहले यही पूछ लें, आप पॉलिटी के विज्ञाता, नाइनटीन फिफ्टी और नाइनटीन फिफ्टी वन का अलग कैसे? अरे नाइनटीन फिफ्टी वन ढांचा दे रहा है, अब आप नीचे इसको एक्सप्लिसिट करके बताइए कि हम क्या बोलना चाह रहे हैं। नाइनटीन फिफ्टी वन का ये जो अधिनियम है, लॉ है, एक्ट है, इसके हिसाब से सेक्शन एक सौ चौंतीस आपके ऊपर लगाया जा सकता है। और अगर आपने नेग्लिजेंस किया, अपने ड्यूटी में पाया गया, returning officer, assistant returning officer, मतदाता केंद्र पे जो है या मतदान केंद्र पे जो है, किसी के खिलाफ भी कार्रवाई की जा सकती है। अगर आप पकड़े गए, दोषी पाए गए, तो छह माह की सजा का प्रावधान है। Six months of imprisonment is the norm. छह महीने की इंप्रिजनमेंट आपको हो सकती है अगर आपने अपने निर्वहन करने में ड्यूटी से पीछे आप हटते हैं तो। अगर दोषी नहीं पाए जाते हैं तो कोई बात ही नहीं है। तो अच्छे खासे नियम बने हुए हैं, मतलब उन लोगों के लिए जो कई बार बोलते हैं कि अरे हम तो नहीं जाएंगे क्योंकि चाचा विधायक है। ऐसा ही केस देखने को बार बार मिलता है। हमने और गुपचुप पड़ताल करने की कोशिश की, खैर ये हमने की, ये अखबार वाले हमारे लिए कर रहे थे, और उनसे हमें पता चलता है कि जो कैटेगरी डी के एम्प्लॉयज होते हैं वो election duty से दूर भागते हैं। वो दूर क्यों भागते हैं तो पता चला गुपचुप पड़ताल में, ये हमारी पड़ताल नहीं है, पहले डिस्क्लेमर हम दे देते हैं, अखबारों के हिसाब से पता चलता है हमें कि कई बार ये जो चतुर्थ श्रेणी के जो कर्मचारी रहते हैं ये बेचारे परेशान रहते हैं, बोलते हैं सर हम इलेक्शन में भाग तो लेना चाहते हैं, हम सबकी मदद करना चाहते हैं, पर हम बेगारी से परेशान हैं। बेगारी का मतलब है कि ऊपर के अधिकारी हमें इतना दौड़ाते हैं, फोर्स्ड लेबर करवाते हैं कि हम परेशान हो चुके हैं, तो भत्ते की कोई मतलब ही नहीं रह गया सर हमारे लिए, इसीलिए मैं नहीं करना चाहता हूं। तो लोगों ने पिटीशन तक दिया, बड़े बड़े एप्लीकेशन दी कि भैया आप ग्रुप डी के लोगों को शामिल मत करो। इतना ही नहीं, महिलाओं के लिए भी कष्टदायक कई बार बनता है। अगर एक बड़े राज्य में इलेक्शन हो रहा हो और आप किसी एक छोर पर रहते हो और दूसरे छोर में आपको बुलाया जा रहा हो, तो महिला को कष्ट हो सकता है, दिक्कत हो सकती है। उसके ऊपर जिम्मेदारी दोनों जगह की है, घर की भी और बाहर की भी है। उसको एक दिन पहले पहुंचना होगा इलेक्शन बूथ पर, पोल पर, और वहां पे तैयारियां करनी होंगी। कई बार वो तैयारी नहीं भी कर पाए क्योंकि वो शायद इतना दूर चलकर ना पाए, और सिक्योरिटी रीजंस तो बने ही रहते हैं। हो सकता है जहां वो जहां वहां सैनिटरी फैसिलिटी ना हो। ये सारे प्रावधान को देखते हुए कई बार महिलाएं कोशिश करती है कि हम election duty से पीछे हट जाए। हालांकि फिर भी प्रावधान इसमें भी किए गए। जो नया केस आ रहा वो क्या है कि एक वारंट इशू किया गया था, एक गवर्नमेंट रन स्कूल है अहमदाबाद में, जिसमें एक प्राइमरी टीचर है, उनके खिलाफ वारंट आया कि आपने election duty ज्वाइन नहीं किया है। दो दो बार नोटिस भेजा गया, आपने ज्वाइन नहीं किया। इनका जवाब आता है कि मैंने नोटिस का जवाब दिया है। पहले नोटिस का जवाब मैंने दिया कि आपने बहुत दूर मेरी पोस्टिंग की थी, मैं वहां नहीं जा सकती, मेरे घर में मेरे इन लॉज हैं, वृद्ध हैं, मेरे दो बच्चे हैं, वो पढ़ने जाते हैं, मैं उनके साथ मैं ही उनका ध्यान रख पाती हूँ, I can not go.
तो अगली बार जब नोटिस आई तो उन्होंने पास की पोस्टिंग दी, फिर भी आप नहीं गए। तो उनका कहना है कि ऐसी कोई पोस्टिंग आई नहीं थी, ये तो अब न्यूज़पेपर के हिसाब से पता चल रहा है, तो अब ये इनके बीच में जो भी हो, खैर। पर कई बार ये कंप्लेन आती है और एक रूल है, female teacher can be deployed on election duty only if necessary. तो आपका पहला प्रायोरिटी होगा मेल टीचर, और फीमेल टीचर अगर लगता है नेसेसरी है, नेसेसिटी है, तो आप डिप्लॉय करें। पर कंप्लेन्स बहुत आई हैं, यहां तक कि कई बार सिक्योरिटी इशू, हैरेसमेंट इशू, ये सब आता है और कंप्लेन्स भर भर के पहुंचती हैं, जो रिटर्निंग ऑफिसर है या फिर इलेक्शन ऑफिसर से उनके पास पहुंचती है। पर अभी भी इसके ऊपर कोई निर्वहन करने की बात इसमें नहीं की गई या इसका अभी भी निस्तारण नहीं किया गया है। प्रॉब्लम is, हमारे देश में चीजें तो बहुत अच्छी चल रही होती हैं, पर कई बार उसको हम लोग ऐसा बना देते हैं कि वो कठिन हो जाती हैं। अब अगर महिला टीचर नहीं जा सकती है तो इसके लिए तो ट्रांसपेरेंट रूल होना ही चाहिए कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट का ही देख सकते हो, आप कैसे दूर जाके कहीं इलेक्शन करा पाओगे। ये सारी चीजों को सोचकर आपको डालना चाहिए, ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ताकि ऐसे बार बार वारंट भी ना जारी करना पड़े और किसी का भी इसमें डिग्निटी हैम्पर ना हो। तो एक प्रोसेस होना चाहिए, ये हमारा मानना है। आपका क्या मानना है? वैसे तो महिला और मेल दोनों को हम एक ही पटल पर रखते हैं, पर जब तक व्यवस्थाएं एक जैसी नहीं हो सकती, आप एक पटल पे रख कैसे सकते हैं? आपके क्या विचार है जरूर नीचे बताइएगा, हम आपका जवाब सुनने के लिए बैठेंगे। और हम आपको बता दें, अब आप बहुत इधर उधर देख चुके हैं, अब आपको तैयारी करना है तो ठहरिए दो मिनट। किसका है UPSC का तैयारी, किससे करना है? उन लोगों से करिए, देखिए यार जिन्होंने UPSC को बहुत पास से देखा है। आप यहाँ पे जब पढ़ने आते हैं, हमने बहुत लोगों को देखा अपने दस साल की जिंदगी में जो पिछले UPSC की रही है, कि लोग कहीं से भी कुछ भी पढ़ रहे हैं। ऐसा मत करिए, कोशिश करिए जहां फोकस करना है वहीं मुझे पढ़ना है। और यहाँ पे आपको पूरा पैकेज एक साथ मिलता है, जीएस हो, सीसैट हो, क्यूईपी हो, सब एक साथ आपको मिलता है। तो क्यों दस जगह जा रहे हैं? आप एक सीएमसी कोड यूज करिए और आ जाइए। अच्छा, एक हमने ये भी देखा, लोग कई बार बोलते हैं सर आप ऑफर कुछ देंगे क्या, थोड़ा सर हमारा डिस्काउंट करा दीजिए। अरे हम तो बैठे हैं आपका डिस्काउंट देने के लिए, आप ही लाभ नहीं उठा रहे, हम कैसे डिस्काउंट दे रहे हैं? हम एक चैंपियनशिप टेस्ट करा रहे हैं, इस चैंपियनशिप टेस्ट में आप बेहतरीन कर दीजिए, बस थोड़ा पढ़ लीजिए, नहीं पढ़ पाएंगे बैठिए, दिमाग लगाइए, कुछ क्वेश्चन दे दीजिए। अरे हम लोग इसमें स्कॉलरशिप देते हैं। ये सात अप्रैल को टेस्ट हो रहा है, आप कसम खाइए आप छोड़ेंगे नहीं। अगर आपको अफोर्डेबिलिटी का क्राइटेरिया आज तक बना हुआ था तो दो स्लॉट में टेस्ट होगा, एक होगा ग्यारह बजे, एक होगा शाम में पांच बजे। अब इससे ज्यादा देखिए हम लोग आपको मौका तो दे ही रहे, आप टेस्ट में बैठिए और जीत गए तो एक से एक आपको मिलेगा स्कॉलरशिप अमाउंट, नहीं तो लैपटॉप मिलेगा, आप लैपटॉप किसी को दे दीजिएगा आपको नहीं पसंद है तो, पर क्वेश्चंस तो दीजिए, अपने आप को चेक तो करिए कहां हो। और चालीस करोड़ तक का स्कॉलरशिप हम देने वाले हैं सात अप्रैल को। अभी नीचे डिस्क्रिप्शन पे जाइए, लिंक पे क्लिक करिए और रजिस्टर करिए, and you are going to win this, I know this, आप जीतेंगे। और हमारे पास एक से एक चीज है, अरे इंग्लिश मीडियम में हमने लॉन्च कर दिया अपना पूरा, we are having it from April six the new batch, why are you waiting now? C M C is the code, use it and go ahead. That would be all from my side. Thank you so much, take care, Jai Hind.